तो friends, welcome to this new episode. और हम यहाँ पर refraction of the light ray के बारे में बात करेंगे। देखो, ये हमारे दो मीडियम हैं, एक एयर और एक water. Medium number one air, medium number two water. हम लोगों ने रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के बारे में काफ़ी कुछ जान लिया है। अब ये देखो, दो मीडियम हैं, जैसे हम किसी स्विमिंग पूल में लाइट मार रहे हैं ऐसा समझो। यहाँ पर हम सिर्फ रिफ्रैक्शन की बात करेंगे, रिफ्लेक्शन की बात नहीं करेंगे, वो हमने कर ली। तो क्या होता है कि ये देखो रे आई और सरफेस पर गिरी, तो ये तो है हमारी इंसिडेंट रे, करेक्ट। ये है बाउंड्री, ये है boundary between medium one and medium two, ये बाउंड्री है, ये सरफेस बाउंड्री, बाउंड्री सरफेस भी बोल सकते हो, ये बाउंड्री सरफेस है। इस बाउंड्री सरफेस पर, सरफेस पर पहले एक नॉर्मल लेते हैं। नॉर्मल मतलब जस्ट उसके परपेंडिकुलर एक डायरेक्शन, ये, ये नॉर्मल है। इंसिडेंट रे लाइट की जब इस पर जब गिर रही है तो वो एक एंगल बना रहा है जिसको बोलते हैं थीटा आई। थीटा आई मतलब इंसिडेंट एंगल, ठीक है। देखो क्या होता है, जैसे ही लाइट एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाती है तो जब वो बाउंड्री में होती है ना, बाउंड्री में इस नॉर्मल को थोड़ा नीचे बढ़ा देते हैं ऐसे, ये भी नॉर्मल है। तो जब बाउंड्री पर ये लाइट फॉल होती है तो वो लाइट बेंट हो जाती है। बेंट मतलब मुड़ जाती है, अपनी इनिशियल डायरेक्शन को फॉलो नहीं करती है, बेंट हो जाती है या कह लो रिफ्रैक्टेड हो जाती है, रिफ्रैक्टेड। बस वो केवल यहीं पर बेंट होती है, यहीं पर बेंट हो गई, मान लो वो ऐसे बेंट हो गई, और फिर जब वो दूसरे मीडियम में जाती है तो फिर वो स्ट्रेट लाइन में ही मूव करती है। बस यहीं पर बेंट होती है सरफेस बाउंड्री पर। उसके बाद फिर वो जब दूसरे मीडियम में चली जाती है तो वो अपनी जिस डायरेक्शन में जाएगी बस भी उसी में जाएगी, उसमें कहीं बीच में बेंट नहीं होगी।
बेंट या रिफ्रैक्टेड तब होती है जब इंसिडेंट रे लाइट की एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाती है, जैसे एयर से वाटर में आ रहा है। तो अगर वाटर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू डब्ल्यू है, ये म्यू डब्ल्यू, और एयर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू ए है, एयर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू ए क्या होता है हम बता चुके हैं पहले, ठीक है। और इस बेंट रे जो कि मुड़ गई है रे, ये अगर नॉर्मल से एंगल बनाए theta R means refracted angle या एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन, तो, तो क्या होता है, तो म्यू ए यानी पहले मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स और एंगल ऑफ इंसिडेंट जो है थीटा आई, आई मतलब इंसिडेंट, तो उसका साइन इक्वल होगा दूसरे मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू टू और दूसरे मीडियम में जब लाइट बेंट हुई तो ये जो बेंट एंगल है या रिफ्रैक्टेड एंगल है उसका साइन। ये, ये जो फार्मूला है इसको बोलते हैं Snell's formula, Snell's law of refraction. समझ में आया? Snell's law of refraction, when a light ray incident on a boundary surface of two media, तो then light is bent in the other media, okay, and in that condition this law holds, Snell's law of refraction. आप समझ गए होंगे अच्छे से।
ये जो बेंटिंग होगी, मतलब बेंडिंग कह लो, बेंट हो गई ना, तो इसकी जो बेंडिंग होगी रे की, वो कभी इतनी नहीं होगी कि ये जो रे है वो इस नॉर्मल लाइन को मतलब कभी क्रॉस कर पाए, यानी वो कभी ऐसे नहीं होगी, ये ऐसे, ऐसा तो कभी नहीं होगा, इस नॉर्मल लाइन के उधर ही होगा जो होगा। ये भी बात हमेशा ध्यान रखना। चलो आगे आते हैं। ये इंसिडेंट रे, रिफ्रैक्टेड रे, ये रिफ्रैक्टेड रे है जो मुड़ गई, और ये नॉर्मल एन, ये तीनों एक प्लेन में है। जैसे अभी ये तीनों इस बोर्ड के प्लेन में है, ये तीनों लाइनें जो हमने खींची हैं ये इस बोर्ड के प्लेन में है, जस्ट तीनों प्लेन में होते हैं। यहाँ पे आओ, सेम चीज, अभी तो हमने एयर और वाटर लिख दिया था डबल डब्लू करके यहाँ पे, तो अब हम एग्जाम्पल के लिए लिखे थे, तो अब हम क्या करते हैं, मीडियम नंबर वन, तो इसको म्यू वन लिखेंगे, म्यू वन, और मीडियम नंबर टू एक इसको म्यू टू लिखते हैं। तो अब यहाँ पर हम म्यू वन और म्यू टू यूज करेंगे। इसमें लगता है इंक ख़त्म हो गई, इसको यूज करते हैं, देखते हैं इसमें इंक हो। तो म्यू वन और साइन थीटा वन या theta I equal to mu two और साइन थीटा आर। अभी हमने यही लिखा ना, ठीक है। देखो अब की बार हमने एयर और वाटर ने लिख के पहला मीडियम और दूसरा मीडियम, दूसरा मीडियम वो जिसमें लाइट इंटर कर रही है, पहला मीडियम वो जिस मीडियम से लाइट आ रही है। देखना भी, इफ नंबर वन चीज, if mu one equal to mu two, अगर दोनों के रिफ्रैक्टिव इंडेक्स सेम है, मतलब सेम मीडिया, तो theta one equal to theta A theta I equal to theta R.
समझ में आया? यानी कि एंगल पर कोई असर नहीं पड़ेगा। जैसे जैसे जब ये लाइट इस वाटर में ही जा रही थी या जब ये लाइट केवल इस एयर में ही थी तो उसकी डायरेक्शन में कोई एंगल नहीं आया, मतलब कोई फर्क नहीं आया, मतलब वो बेंड नहीं हुई। इसका मतलब जब ये रे इस मीडिया के अंदर घुस जाएगी इस पॉइंट के बाद, ये तो है इंसिडेंट पॉइंट, जैसे ही ये रे इस मीडिया के अंदर घुस गई यानी वाटर में घुस गई, अब इस वाटर में वो स्ट्रेट जाएगी। समझ में आया ना? इस वाटर में स्ट्रेट जाएगी क्योंकि इस पूरे मोशन के दौरान मीडिया एक ही है, सिंगल मीडिया यानी वाटर। और सिमिलरली एयर में भी वो स्ट्रेट आएगी। लफड़ा केवल इस इंटरसेक्शन पॉइंट पर होगा जहां पर टू मीडिया ज्वाइंट हो रहे हैं। Number two, if mu two is greater than mu one, यानी अगर दूसरा मीडिया जिसमें कि रे जा रही है उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ज़्यादा है पहले मीडिया से जहां से रे आ रही है। बिल्कुल इस एग्जाम्पल की तरह कि जो रे है वो एयर से आ रही थी जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कम होता है लगभग वन के इक्वल, और वो दूसरा मीडियम वाटर में जा रही है जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स 1.33 होता है वाटर का। बिल्कुल ऐसे ये एग्जाम्पल। तो क्या होगा, म्यू टू ज़्यादा है म्यू वन से। ओके, देखो साइन थीटा यानी साइन की जो वैल्यू होती है वो जीरो से 90 डिग्री के बीच में, मतलब अगर वो थीटा जीरो से 90 डिग्री के बीच में है एंगल, तो साइन थीटा की वैल्यू थीटा के बढ़ाने पे बढ़ती है। ओके, थीटा के बढ़ाने पे बढ़ती है, तो यहां से और थीटा के घटाने पे घटती है। देखो यहां से क्या आया, यहां पे आप साइन थीटा आर निकालो तो क्या आ जाएगा, mu one sine theta I upon mu two. Mu one छोटा, म्यू वन छोटा है, म्यू टू बड़ा है, इसका मतलब ये जो mu one by mu two आएगा इसकी वैल्यू एक से लेस होगी, वन से लेस होगी, तो साइन थीटा आई, ये इसकी वैल्यू वन से लेस है, तो इसका मतलब कि theta r will be less than theta I. समझ में आया कि नहीं आया? अगर म्यू टू बड़ा है म्यू वन से, यानी दूसरे मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जिसमें लाइट इंटर कर रही है, अगर उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ज़्यादा है और जिस मीडियम से वो आ रही है उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स लेस है, उससे लेस है, तो रिफ्रैक्टिव एंगल जो होता है वो इंसिडेंट एंगल से छोटा होता है। इसका मतलब अगर इस एग्जाम्पल को आप देखो तो वो जो लाइट होगी वो इस प्रकार मूव करेगी कि थीटा आर इस थीटा आई से लेस हो जाएगा, यानी जो रे है वो नॉर्मल की ओर थोड़ा मुड़ जाएगी, इस ओर मुड़ जाएगी, नॉर्मल की ओर। और अगर number three, if mu two is less than mu one, if mu two is less than mu one, तो क्या होगा? तो उसमें रखोगे तो हमको मिलेगा theta r is more than theta I, यानी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स दूसरे, मतलब ये थीटा आर यानी रिफ्रैक्टिव एंगल इंसिडेंट एंगल से बड़ा हो जाएगा। जैसे, जैसे मान लो वाटर से जा रही होती रे एयर की ओर, जैसे वाटर से जा रही होती एयर, वाटर से जा रही होती रे एयर की ओर, यानी मोर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मीडियम से लेस रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वाले मीडियम में, या यहाँ पर आप लिख लो एयर की जगह पर ग्लास, तो ग्लास का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स करीब 1.5 होता है। तो बिल्कुल समझो कि ग्लास से एयर पा, रे पार हो, पास हो रही है, ये जो लाइट रे है वो ग्लास से पास हो रही है और वाटर में जा रही है। ऐसे वाटर का होता है 1.33, तो हाई रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मीडियम से लो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मीडियम में जा रही है, तो क्या होगा? तो लो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मीडियम में जब वो लाइट जाएगी तो वो जो एंगल बनाएगी वो इंसिडेंट एंगल से बड़ा होगा, यानी ये जो थीटा आर है वो थीटा आई से बड़ा होगा। मतलब कि अगर ओरिजिनल ये डायरेक्शन थी ये इंसिडेंट वाली, तो, तो रिफ्रैक्टिव लाइन कुछ ऐसे होगी, ये एंगल है थीटा आर, क्योंकि थीटा आर थीटा आई से बड़ा होना चाहिए। ये तो थी इंसिडेंट एंगल, इंसिडेंट रे का एंगल, ये थीटा आई, तो ये थीटा आई लगभग आएगा। तो ये जो रिफ्रैक्शन के बाद जब लाइट जब मूव करेगी तो वो अपनी नॉर्मल से और ज़्यादा खिसक जाएगी, थीटा आर इस तरह कि theta R is greater than theta I. मतलब कि आप समझ गए, मतलब आप समझ गए कि जब लाइट रे लो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स से हाई रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मीडियम में जाएगी तो वो नॉर्मल की ओर बेंट हो जाएगी, और जब लाइट रे हाई रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मीडियम से लो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मीडियम में जाएगी तो वो नॉर्मल से और दूर हो जाएगी, नॉर्मल से और दूर हो जाएगी। यानी ओरिजिनल जो डायरेक्शन थी इंसिडेंट लाइन वाली, अब वो उससे भी दूर हो जाएगी, ये ऐसे, अब वो इतना खिसक जाएगी क्योंकि वो ग्लास यानी हाई रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मीडियम से वाटर यानी लो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मीडियम में जा रही थी। तो ये है कि वन मीडियम से दूसरे मीडियम जाने पर जो रे का जो एंगल है वो किस तरह चेंज होता है। सपोज इस वाटर के, इस स्विमिंग पूल में, ये मान लो स्विमिंग पूल है, उसके नीचे एक लाइट बल्ब लगा है, यहाँ पर ये एक लाइट बल्ब लगा है और यहाँ से रे आती है ऐसे, मान लो ऐसे ऐसे गिरती है रे ऐसे। जब यहाँ पर जब गिरेगी तो ये तो हुआ नॉर्मल, सरफेस का नॉर्मल। अब, अब बाहर मान लो एयर है, ग्लास नहीं एयर हमने ले लिया, मतलब स्विमिंग पूल के बाहर हवा है, वायुमंडल अपना।
तो वो लाइट ज़्यादा ऐसे चली जाएगी। अगर ये एंगल देखो, वो high density, high refractive index से लो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मीडियम में जा रही है, वाटर से एयर में जा रही है। वाटर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ज़्यादा है 1.33, एयर का कम है। तो जब वो जाएगी एयर में तो यहाँ से इस प्रकार मुड़ जाएगी कि ये एंगल, अब देखो अब यहाँ के लिए ये इंसिडेंट एंगल है, क्योंकि लाइट यहाँ से चली तो ये इंसिडेंट एंगल हुआ और ये रिफ्रैक्टिव एंगल हुआ। तो जब लो मीड-, लो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मीडियम में जाएगी तो वो लाइट फैल जाएगी, मतलब दूर चली जाएगी। ये याद रखना, एंगल ऑफ इंसिडेंट और एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन बहुत ध्यान से लेना। जहाँ से लाइट चले, जिस ओर लाइट चले उधर ही एंगल ऑफ इंसिडेंट लेना, ठीक है। मीडियम देख के आप कंफ्यूज मत हो जाना। यहाँ से अगर लाइट चली है तो अब ये एंगल ऑफ इंसिडेंट है, और जब वो निकल-, निकलेगी दूसरी तरफ तब वो नॉर्मल से कितना एंगल बनाएगी, वो एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन है। समझ में आया? आई होप आप स्नेल्स लॉ ऑफ रिफ्रैक्शन अच्छी तरह से समझ गए हैं और ये रूल भी अच्छी तरह से समझ गए हैं, और वो चीज़ भी कि जब लाइट रे एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाती है तो कैसे एंगल बनाती है, ठीक। सबसे इसको ऐसे मत याद करो, तुम देख ही रहे हो कि ये पहले मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है और ये पहले मीडियम में रे द्वारा बनाया गया एंगल है। अब चाहे वो रिफ्रैक्टिव एंगल हो चाहे वो इंसिडेंट एंगल हो, तो किसी मीडियम के लिए रे का म्यू, किसी मीडियम के लिए रे का म्यू यानी ए, मतलब उस मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स और रे द्वारा बनाया गया एंगल थीटा, ये क्या आप ऐसे समझ लीजिए कि ये इक्वल टू दूसरे मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स और दूसरे मीडियम में उस एंगल, उस रे द्वारा बनाया गया एंगल, चाहे वो रिफ्रैक्टिव हो या इंसिडेंस हो, इंसिडेंट हो, जो भी हो, आप उसको चेक करेंगे तो ऐसे वो कांस्टेंट रहेगा, ठीक है। ऐसे करके याद कर लीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में। आई होप कि आपने इसको अच्छे से समझ लिया है, ठीक है।
चलो मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में।